स्कूल की स्मार्ट क्लास कक्षाओं को बनाने के लिए आए लाखों रुपए के बजट में भ्रष्टाचार इतना हुआ कि स्कूल की छत के नीचे पढ़ने वाले देश के भविष्य की किताबों पर उसके छींटे आ रहे हैं। बारिश ने स्कूल के भवन की कैसी पोल खोल दी है, इसकी हकीकत ये तस्वीरें बता रही हैं। मध्य प्रदेश के डिंडौरी जिले में सरकारी स्कूलों के हालात इतने बदतर हो चुके हैं कि इसका अंदाजा हायर सेकेंडरी स्कूल बिछिया की तस्वीरों को देखकर बड़ी आसानी से लगाया जा सकता है। बिछिया गाँव के इस सरकारी स्कूल में छात्र छात्राएँ टपकते छत के नीचे बैठकर पढ़ने को मजबूर हैं, तो वहीं स्कूल के टीचर स्टाफ रूम के अंदर पन्नी लगाकर किसी तरह पढ़ाने का काम कर रहे हैं। जिस स्मार्ट क्लास को बनाने के नाम पर विभाग ने कुछ ही दिनों पहले अलग से लाखों रुपए फूंक दिए थे, वो कबाड़ में तब्दील हो गए हैं। स्मार्ट क्लास के अंदर रखे महँगे उपकरण और फर्नीचर पानी में भीग कर बर्बाद हो रहे हैं। स्कूल विभाग की छत खराब होने की वजह से छत में जमा बारिश का पानी टपकता रहता है। स्कूल प्रबंधन ने स्मार्ट क्लास और स्टाफ रूम के अंदर पन्नी तानी है। बारहवीं की छात्रा राधिका यादव बताती हैं कि वो पढ़ लिखकर कलेक्टर बनना चाहती हैं, लेकिन जब वो अपने स्कूल और क्लासरूम की दुर्दशा को देखती हैं तो उन्हें बेहद अफसोस होता है। राधिका बताती है कि बारिश के मौसम में जब छत से पानी टपकता है तो उनकी किताबें और कपड़े गीले हो जाते हैं, जिससे उनकी पढ़ाई प्रभावित होती है। साथ ही उन्हें छत गिरने का भी डर लगा रहता है।
सर पढ़ लिख के आगे जिला कलेक्टर बनना चाहती हूँ ताकि मतलब मैं बहुत देखी हूँ अभी अभी बहुत लड़कियाँ इतना ज़्यादा वो कर रही हैं करने के लिए अभी तीन चार रैंक में लड़की ही लड़की आई हैं ना। उसमें से मेरा सपना है कि मैं भी कुछ करके देश संभालूँ। सर यहाँ बारिश के समय बहुत दिक्कतें आती हैं पढ़ाई करने में, टीचरों को भी सभी काम में दिक्कत आती हैं। वो कार्यालय है वहाँ पर भी पन्नी तान के काम चलाया जाता है, फॉर्म वगैरह वगैरह भीग जाते हैं और बच्चे बोलते हैं घर से तो आ जाते हैं जैसे करके, पर स्कूल में आके उन्हें बहुत दिक्कत होती है, डेस्क गीली हो जाती हैं तो कभी छाते से उसका सहायता से बैठना पड़ता है या फिर कभी पन्नी बिछानी पड़ती है। सर बहुत कोशिश की है पर कोई सुन ही नहीं रहा है कि मतलब स्कूल की हालत क्या है क्या नहीं है।
स्कूल के प्रिंसिपल ने बताया कि कुछ दिनों पहले आदिवासी विकास विभाग ने स्कूल भवन की मरम्मत के नाम पर करीब 18 लाख रुपए खर्च किए थे, जिसके तहत छत की ग्राइंडिंग के नाम पर ठेकेदार ने गुणवत्तापूर्वक काम नहीं किया, लिहाजा स्कूल भवन की हालत बद से बदतर हो चुकी है। प्रिंसिपल ने कहा कि बिछिया हायर सेकेंडरी स्कूल में 500 के करीब संख्या है और हर वर्ष इस स्कूल का परीक्षा परिणाम अन्य स्कूलों से बेहतर रहता है, लेकिन स्कूल भवन की दुर्दशा के चलते अब छात्र इस स्कूल में एडमिशन लेने से भी कतराने लगे हैं। स्कूल भवन की दुर्दशा को लेकर स्कूल के प्रिंसिपल ने आदिवासी विकास विभाग के अधिकारियों और क्षेत्रीय सांसद व केंद्रीय राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते को भी अवगत कराया है, लेकिन अब तक किसी ने भी इस स्कूल की सुध नहीं ली।
ये हायर सेकेंडरी स्कूल बिछिया है।
और पानी टपकने की बहुत बड़ी समस्या है हमारे यहाँ पे, जो आप लोग खुद प्रत्यक्ष देख भी पा रहे होंगे अभी। ये स्मार्ट क्लास का रूम है और इसी में आईटी का लैब भी है और आईसीटी के भी दस कंप्यूटर और आने वाले हैं, जिसकी हमने फिटिंग वगैरह सब करा के रखी है। लेकिन इस कंडीशन में इतना ज़्यादा पानी टपकने में हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, सब चीज़ें ख़राब हो रही हैं। तो पिछले साल ठेका हुआ है विभाग से, वहाँ से टेंडर हुआ था इसका, और वो टेंडर वाला ठेकेदार भी बहुत महीने बाद, कई महीने बाद आके उसने शुरू किया। फरवरी के अंत में आया और इसे थोड़ा मोड़ा काम करके चला गया, जो कि बिल्कुल भी गुणवत्तापूर्ण नहीं है, ना सही था। और ऊपर जो ग्रेडिंग होना थी, छत की तराई होना थी, ढाल वगैरह ठीक करना थे, वो सब उसने ऐसे ही काम किया है।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।